आज की कहानी है एक दुष्ट लोमरी की बहुत पुरानी बात है, एक घने जंगल पे एक तोटा और एक खरगोश रहते थे दोनों में अच्छे खासे दोस्ती थी, हमेशा दोनों साथ रहते और मुसीबत की समय एक दूसरे की सहायता करते खरगोश शरी से मांसल था, जंगल की कई जानवर की दूसरी मांसल शरी से नजर थी, वो उसका मास्चत न चाहते थे लेकिन जब भी खरगोश के पास आने का प्रयास करते तोटा आपके मित्र को साफधान कर देता खरगोश वहाँ से भाग जाता, कुछ दिन बाद उस जंगल में एक लोमणी आई, उसका नजर मंसाल खरगोश पर परी, उसकी मूँ में पानी आ गया उसे भी खरगोश के मास्का स्वाग लेना था, लेकिन तोटे के रहते हैं सम्भब ना था लोमणी ने सोचा क्यों ना खरगोश से दोस्ती करके उसका भरोसा जी की, फिर किसी दिन मौका पाके दूर कई ले जाओंगी, फिर उसे मार डालूंगी, फिर आसानी से उसका मास्का सकूंगी एक दिन वो मौका पाते ही खरगोश के पास चली गई, लोमणी को देखकर खरगोश डर गया, पर लोमणी ने बड़ी मीठी आवाद से कहा दोस्त मुझसे घबराओ मत, मैं तुम ही कुछ लगी करूंगी, मैं तो दूसरे जंगल से आई हूँ, इहां मेरा कोई दोस्त नहीं है, और नई कोई मुझसे दोस्ती करना चाहते है किया तुम मखसी दोस्ती करोगे मैं तुम ही जंगल के उस पर में हरे भरे प्रित में ले चलूँगी तुम पेर भर के ताजे ताजे गाजर खाना खरगोश लोमडी की मीठी बातों में आ गया और उसके दोस्ती स्वीकार कर ली कुछ दिन के बाद से रोज लोमडी खरगोश के पास अती और उससे धेर सारी बाते करती एक पीम तोटे ने खोरगोश को लोमडी के साथ बाते करते हुए देख लिया उसे लोमडी की चाल समहा जा गई लोमडी के जाते ही वो खरगोश के पास दिया और बोला दोस्ते लोमणी बहुत दुष्ट है, उसके एरादे नेक नहीं है, वो तुम्हें मार कर खा जाना चाहती है, मेरी सलाही के तुम उससे दूरी रहो, खर्गोश बोला तोते भाई हर किसी को संदेह की नजर से देखना नहीं चाहिए, लोमणी अब मेरी अच्छी दोस्त बन देई है, मेरा भरोसा करो वो सत्र नहीं मित्र है, तुम चिंता मत करो, खर्गोश की बात सुनकर तोता वहां से चला गया, लेकिन उसे लोमणी पर बिस्वास नहीं था, वो दूर से ही खर्गोश की ऊपर नजर रखने लगा, एक तीन लोमणी खर्गोश के पास बेंग और बोली, खर्गोश भाए आज तुम ही में गाजर की खेत में ले चलती हूँ, वहां खेत में बहुत सारे गाजर उभी है, चालो ना पार्टी करते हैं, लेकिन तुम अकेली ही आना किसी को कुछ मत कहना, खर्गोश गाजर के नाम सुनते ही राजी हो गया, और दोनों जंगल के पास गाजर की खेत में पोछे, खर्गोश ने एक दो गाजर जमीन से निकाल के खाने लगा, उधर मालिक को पता चली और वो डोड़कर जाल लेके आया, लोमणी ने मालिक को देखा और पास की पेल क पीची छिट गई, बेचारा खर्गोश गाजर खाने में वियस्त होने के कारण किसान के जाल में फस गया, उसने लिकनने का बहुत प्रयास किया किंतु सफल नहीं हो सका, उसने लोमणी से मदद की कोहार लगाए, लेकिन लोमणी तो किसान के तलाश में थी कि कब खेत का मा और उसका मास चक सके, लोमणी ने बोली ये जाल बहुत ही मजबूत है, एक अटना मेरे वस की बात नहीं, तो मैं ही ठहरों में कुछ ना कुछ बंद बस करती हूँ, एह कहकर लोमणी ने पास वाली पेर के पीचे छुपकर किसान के प्रतीक्षा करने लगी, वहा जंगल मे अपने दोस्त को ना पाकर तोटा उलते उलते गाजर की केट में आ पोचा, वो खरगोश को जाल में फसा देख कर वो उसकी पास तेया और बोला, दोस्त चिंता मत करो मैं आ गया हूँ, मैं तुम ही इस जाल से छुड़ाँगा, थोड़ा धीरज रखो, फिर तोटा अपने चोन से जाल को कटने लगा, खेज की मालिक को जब अवाग की पता चली तब उसका कुलहाडी तोटे की उपर फेकी, लेकिन तब तब तोटे ने खरगोश को जाल से आजाद कर चुका था, खरगोश और तोटा कुलहाडी आते आते वहाँ से भाग गई, पर वो कुलहाडी केड़ के पीछे चुपी हुई लोमणी की उपर लग गई, और वो वही मर गई, लोमणी को अपने कुकर्म की सजा मिल चुकी थी, इस कहानी से हमें एस सिक मिलती है कि हमेशा अच्छे और भरोसे के साथ ही दोस्ती करो, जो तुम्हारे संकत की समय में काम आए कर दोस्ती कर दोस्ती काम आए